वेल्कम टेयर चैनल एस्ट में शेयर माके स्टोक कर स्टोक आई जमसे बात करेंगे पैनार इंडस्ट्री इस तो गाइस पैनार में आई बहार तो गाइस वो चीजें गलत नहीं है यहां पर आप लिख सकते हैं यह आने वाले टाइम का एक बहुती बड़ा मल्टी बैगर हो स सकता है जिस तरीके के जो सिच्वेशन है उसको देखते हुए तो गाइस क्या इसके पीछे क्या ऐसी चीज है जो की मल्टी बैगर हो सकता है मैंने पहले भी पैनार इंडस्ट्री को लेके काफी सारी वीडियो आफ तक पुचाई है जब इसकी वैल्यू जो है पचास प्सक्राइब करना मत बुले अद्वाजी के लेटर्श अबडेटी न्यूज मिस कर जाएंगे तो गाइस अगर बात करें आज के हाई की एक सो बतीस रुपे दस पैसी सकाज का यह लोग की बात करें तो गैस यहाँ पर मैकसिमम जो है काफी नीचे था यहां पर पचास एंड उसके बाद काफी बड़ा जंप अलड़ी शेर ले चुका है और एक नया मल्टी बैगर आपके लिए तयार हो चुका है तो गैस अगर बात करें इसके अभी एड़िजन सिच्वेशन की तो एनसी पे जो वोल्यूम ट्रेट हो है करें तीन लाग के आस पास एनसी पे बीएसी की बात करें तो बीएसी पर भी इस चो सट अजार के आस पास वोल्यूम ट्रेट हुआ है सोटलेसिस की बात करें तो स्ट्रेंट से बढ़ा हुआ शेर है नो वीक्नेश ऑपरसुटीज भी है थ्रेट थोड़ा सा है क्योंकि नोन कोर इंकम जो है वह इंक्रीजिंग है प刃त इसके अलावा हंड़ड पर्शेंटव पर-शिंट इसमें ऌनेलेस्त जो है अब भी भी इसको कर Tr violet करें आप करें तो सात्सों चावालिस करोड़ाय यहां पर आप खुद अंदाजा लगा सकतेंग एकको बड़ा यहां पर जो की ओर का जो की एक बहार आई हुई है पैनार इंडर्श्री में तो गैस यहां से यहां पर हलका सा डंप देखने को मिला था बट जादा यहां पर डंपिंग नहीं है यहां पर आप देखेंगे तो डंपिंग वो बिलकुल क्लियर हो जाएगी यहां पर जो कि revenue के साथ जो है profit increase हुआ है बाइस करोड़ से 25 करोड़ हो चुका है profit EPS की बात करें तो situation यहां पर भी काफी बहतरीन है share holding की बात करें तो यहां पर जो की प्रोटर के holding बिल्कुल stable है no doubt की pledge है 2.8% की पास and FIA की की बात करें holding को decrease किया गया है DIA की बात करें holding को increase किया गया है public की बात करें public holding यहां पर जो की increase हुई है अदर्स की बात करें तो holding यहां पर जो की दुबारा यह 0.09% के साथ December quarter में इसके अलावा Mitchell fund की बात करें FIA की बात करें 0.38% के साथ decrease हुई है holding JSW टाटा स्टील इंडाल को जिंदर स्टील इसकी पेश कंपनिया मार्केट में मौझूद है अब बात करते हैं इसकी टोटल एक्विटी की उसके बाद बात करेंगे इसकी ब्रेकिंग न्यूज की तो गाइस टोटल एक्विटी भी जादा नहीं है साड़े तेरा क्रोड के आसपास है जिसमें से साड़े पाथ करोड के आसपास जो है प्रोड के पास है पब्लिक के बात करें तो आठ करोड के आसपास जो है पब्लिक के पास मुझूद है जिसमें अगर बात करें इसके लेटर की तो गाईज एक लेटर दिया है यहाँ पर जो कि चार तरीक को एंड बीसी और इसमें clarification है कुछ share जो है वो यहां पर जो कि promoter से public में reclassification के लिए यहां पर दिये गए थे जो कि approval के लिए दिया गए था है उसका approval आ चुका है एंड वो approval जो है कुछ share है जिसका जो है reclassification होना है यानि कि promoter में है अभी जो कि public में जाएंगे तो guys यहां पर कुछ नाम भी है जो कि जिसका reclassification होगा तो वो सारी चीज़े भी यहां पर दी हुई है एंड टोटल एकुटी की बात करें तो guys pre reclassification जो है 60.26% है एंड उस post reclassification के बाद जो है 60.41% हो जाएंगी यानि कि जो कि नंबरों पर जो कि public प्लस जो promoter है promoter थोड़ा सा decrease हो जाएगा 39.59% हो जाएगा एंड जो public है वो increase हो जाएगी तो guys यह reclassification जो कि इसके लिए approval आ चुका है तो guys यह letter है यह letter दिया गया है जिसमें से जो कि Y रेखा राओ के जो है जो शेर है कुछ 99,000 के आसपास वो decrease होंगे इसके अलावा जो है फोर्ड कोची होल्डिंग के जीरो है तो guys जो total percentage of जो की share है जो की even promoter के पास है वो public में सले जाएगे यह एक reclassification जो कि पिनार इंडुस्रीज में देखने को मिलेगा इसका जो की even जो की पोर जो अभी एट पेजिंट जो डेटेल है उसमें ये changes जो की even March की holding में यह देखने को मिलेगा सो थेंक्स लोट पॉस्टिंग दी वीडियों से फ्लीज चेकें प्लीज लाइक कमेंट सेरा सब्सक्राइब थैंक यू टेक केर और प्लीज मेरे हिसाब से एक बहतरीन शेर है मिस्समत करें सो थैंक यू टेक केर